आज की जो रेसिपी है ना, वो हमारे यूपी की बहुत ही फेमस रेसिपी है और दिवाली पर तो ये सभी के घरों में बनाई ही जाती है। शायद कोई ऐसा होगा जिसके यहाँ ये नहीं बनती हो, स्पेशली ये दिवाली पर। और इतनी गज़ब की ये बनती है ना कि बस देखते ही आप इसे एक बार बना लीजिए सेम इस तरीके से, और आपको पसंद ना आए ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। तो चलिए देख लेते हैं कि हमने इसे कैसे बनाया है। तो यहाँ पर मैंने हाफ के जी यानी 500 ग्राम के जितना सूरन ले लिया है। इसको जिमिकंद बोलते हैं, ओल भी बोलते हैं, यम भी बोला जाता है। आप लोग इसे क्या बोलते हैं बता सकते हैं आप मुझे, अगर इसके और भी सारे नाम हैं तो। वैसे हमारे यूपी की तरफ जनरली इसको जिमीकंद या सिर्फ सूरन ही बोला जाता है, कई कई लोग इसको ओल भी बोलते हैं। तो इसको काटने से हाथों में ना बहुत ही गज़ब की खुजली होती है, मेरे हाथों पे तो बहुत ज़्यादा होती है। तो इसका एक साधारण सा उपाय है कि आप नींबू का जूस लीजिए, अच्छे से हाथों पे फैला लीजिए, या फिर बहुत लोग तेल लगाते हैं, तो मैं तेल वाले काम तो बिल्कुल नहीं करती इस तरीके से, क्योंकि उससे क्या होता है ना, जब आप इसको छीलेंगे ना तो फिर चाकू फिसल भी जाती है और लगने का भी डर रहता है। तो सबसे अच्छा है कि आप नींबू का जूस लगा लीजिए, चाहे अरबी काटना हो चाहे ये सूरन काटना हो, जो खुजली वाले होते हैं ना कोई भी सब्जियां, तो आप आराम से नींबू का जूस लगाकर इसको कट कर लीजिए और इसका जो छिलका है वो हटा देते हैं। तो हमने इसको छील लिया है और अब इसको हम इसके जो टुकड़े हैं ना वो कट कर लेते हैं। तो छोटे बड़े लंबे जैसे आपको पसंद हो इसके टुकड़े उस हिसाब से आप कट कर सकते हैं। और इसका जो तरीका आज आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं ना, इस तरीके से आप बनाएंगे तो इसकी गारंटी ले लीजिए कि बिल्कुल भी आपको खुजली नहीं होगी। अगर आप भी मेरी तरीके से मेरी तरह से डरते हैं ना इसे खाने से, तो बस एक बार इस तरीके से बनाइएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। और इसे क्या करना है, काटने के बाद तीन से चार बार रगड़ कर काफ़ी बढ़िया से साफ़ कर लेना है पानी से। पानी से दो से तीन बार या चार बार ज़रूर साफ़ कीजिएगा। उसके बाद एक चम्मच नमक, एक चम्मच नींबू का जूस ऐड करेंगे और इसे हम काफ़ी बढ़िया से मिला देंगे और इसे हम ढक देंगे केवल एक से डेढ़ घंटे के लिए। ध्यान रखिएगा ये वाला स्टेप ना आप ज़रूर से कीजिएगा, अगर आपको भी खाने से गले में खुजलाहट होती है तो ये स्टेप ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो देखिए अब इसको हमने ढक देना है एक घंटे के लिए और जब तक एक घंटे के लिए रेस्ट पर रखते हैं तब तक आगे की तैयारियां कर लेते हैं, जिसमें हमने दो बड़े साइज़ के प्याज को रफली कट कर लिया है, लहसुन की कलियां ली हैं दस से बारह, अदरक का टुकड़ा लिया है, हरी मिर्ची। ये सारी चीज़ें आप अपने पसंद से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तो उसको स्किप भी कर सकते हैं और पानी इसमें नहीं डालना है, इसका पेस्ट बना लेना है। तो पेस्ट हमने बनाकर साइड में रख दिया है और यहाँ पर एक घंटे हो चुके थे। तो देखिए कितना सारा पानी इससे रिलीज़ हुआ है, क्योंकि नींबू का जूस भी ऐड किया था, नमक भी डाला था, तो नमक के संपर्क में आने की वजह से जो सूरन है वो भी अपना पानी रिलीज़ करता है। तो अब इसको हम दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे और इसका जो बचा हुआ पानी है ना, इतना सारा निकला हुआ है, इसे हम फेंक देंगे। तो बहुत ही हद तक इसकी जो खुजलाहट है वो कम हो जाती है और ज़्यादा आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो अब इसमें डाल देंगे पानी और इसे एक से दो बार फिर से वापस से धुल लेते हैं। इससे क्या होगा, जो इसमें नमक है वो भी हट जाता है और नमक तो काफ़ी वैसे भी हट ही चुका है।
और इसको जितने बढ़िया से आप साफ़ करेंगे ना उतना ही खाने में अच्छा भी लगेगा, कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी। तो पानी से साफ़ कर लिया है और यहाँ पर मैंने लिया है सरसों का तेल। जी हाँ, इसे सरसों के तेल में ही फ्राई कीजिएगा। सरसों के तेल में एक अलग ही सौंधापन होता है, जब हम कोई भी चीज़ फ्राई करते हैं उसमें तो उसका जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आता है। तो इसको हमने हाई फ्लेम पर फ्राई करना है। आराम से इसको क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लीजिए, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसमें। और जब आप इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे ना तो ये खाने में भी टेस्टी लगता है। और इसको मैंने कोई भी बॉयल नहीं किया है, आप चाहें तो बॉयल भी करके बना सकते हैं। वैसे सूरन की बहुत सारी रेसिपीज़ मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड की है, कई रेसिपी मैंने इसकी डाली है, आप चैनल पर चेकआउट कर सकते हैं। और इसका जो बचा हुआ तेल है, बहुत लोगों ने मुझसे पूछा था कि आप उसे क्या करते हो, तो सरसों का जो तेल है ना, इसका इस्तेमाल एक बार फ्राई करने के बाद दोबारा आप सब्जी बनाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सेम वही तेल मैंने तीन चम्मच के जितना लिया है सब्जी बनाने के लिए। तो तेल तो काफ़ी गर्म ही था, तो एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे, काली वाली जो इलायची होती है बड़ी ना, वो डालेंगे, तेज़पत्ता, तीन से चार लौंग। इसे धीमी आंच पर थोड़ा सा भून लेते हैं तेल में। उसके बाद थोड़ी सी हींग ऐड कर देते हैं, हींग काफ़ी अच्छी इसमें लगती है इसका टेस्ट। और जो हमने प्याज वगैरह का पेस्ट बनाया था ना, वो डाल देंगे और इसे हम काफ़ी बढ़िया से भूनेंगे तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए। ये वाली रेसिपी का जो मेन होता है ना, वो होता है इसका मसाला। अगर आपने इसे थोड़ा सा टाइम दिया है इस रेसिपी को बनाने के लिए, तो यकीन मानिए आपकी सब्ज़ी इतनी ज़बरदस्त बनेगी ना कि सबको बहुत पसंद आएगी। तो देखिए काफ़ी बढ़िया से मैंने इसको भून लिया है, पाँच मिनट मैंने इसको भूना है और अब ये काफ़ी अच्छे से भून चुका है। तो इसमें मैंने ऐड कर दिया है टमाटर का पेस्ट, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच सब्जी मसाला, कोई भी आप ले सकते हैं, दो बड़े चम्मच धनिया का पाउडर। और बस अब इन सारी चीज़ों को हम मिला देंगे और मीडियम फ्लेम कर देंगे और इस मसाले को काफ़ी बढ़िया से भूनना है। तो इसको जो मैंने भूना था ना, दस मिनट के लिए भूना था, धीमी आंच पर ढककर भूना था और ये मसाला बहुत ही अच्छे से भुन जाता है। और ये देखिए कलर भी चेंज हो चुका है, मसाले से बहुत ही अच्छे से खुशबू भी आने लगती है। ये वाली रेसिपी बनाना उतना भी आसान नहीं है, अगर आप इसे बहुत अच्छे से मसाले को तैयार नहीं करेंगे ना तो टेस्ट में बेशक है कि फ़र्क बहुत दिख जाएगा। और यहाँ पर मैंने आधे कप के जितना दही को काफ़ी बढ़िया से फेंट लिया है। दही को फेंट कर ही लीजिएगा, बहुत ज़्यादा ऐसे फटी फटी दही अच्छी नहीं लगती है। तो देखिए, और ये दही ना बहुत ज़्यादा मीठी तो नहीं है, हल्की सी खट्टी दही मैंने ली है, क्योंकि जैसा suran ki sabzi बना रहे हैं तो थोड़ी सी खट्टी वाली ही चीज़ें ऐड करनी है हमें इसमें। और दही की जगह आप चाहें तो क्रीम भी ऐड कर सकते हैं, बट इसका टेस्ट इसमें काफ़ी अच्छा आता है। और अब ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़, ये है नींबू का अचार। जी हाँ, कोई भी नींबू का अचार, चाहे वो मसाले वाला हो बिना मसाले वाला हो, एक चम्मच आपको लेना है। बढ़िया से नींबू के अचार को मैश कर लीजिए और एक चम्मच इस मसाले में डाल दीजिए। आपको यकीन नहीं होगा ना कि इसका टेस्ट इतना शानदार आएगा। और जो मसाले हैं भुन चुके हैं, तेल भी रिलीज़ होने लगा है। तो इस टाइम पर एक छोटी चम्मच ऐड करेंगे कसूरी मेथी, इसको हल्का सा क्रश कर लें हाथों पे।
और इस तरीके से डाल दें। बहुत अच्छा टेस्ट लगता है कसूरी मेथी का भी। और मसाले देख सकते हैं ना कितने बढ़िया से भुने हैं। तो ये वाली रेसिपी का जो सबसे ख़ास होता है वो यही मसाला होता है और इसे काफ़ी बढ़िया से भूनना पकाना बेहद ज़रूरी है, तभी आपकी सब्जी का जो टेस्ट है ना वो असली ही आता है। तो मसाले को काफ़ी अच्छे से हमने भून लिया है। अब इसमें डाल देंगे दो ग्लास के जितना पानी। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे और इसे मिला देंगे। उसके बाद जो हमने सूरन यानी कि जिमिकंद या ओल को फ्राई करके रखा है ना, उसको डालेंगे और मीडियम फ्लेम पर ढककर इसे पकाएंगे 10 से 12 मिनट के लिए। सूरन काफ़ी बढ़िया से फ्राई है तो बहुत ज़्यादा टाइम आपको नहीं लगेगा, लेकिन हाँ 10 से 12 मिनट का टाइम तो आपको देना ही पड़ेगा। और ये देखिए, तो इसकी जो ग्रेवी है ना वो आप अपने अकॉर्डिंग पानी इसमें मैनेज कर लीजिएगा, कम ज़्यादा जैसा आपको पसंद हो, किसके साथ खाना है, चावल या रोटी पूड़ी पराठे के साथ, वो भी तो मैटर करता है ना ग्रेवी। तो अब इसको ढक देते हैं, बीच-बीच में एक से दो बार आप चला भी सकते हैं। और ये लीजिए, फाइनली आप इसका कलर देख सकते हैं ना, जो कि अभी प्रॉपर ये फाइनल अभी बन नहीं पाई है पूरी तरीके से, लेकिन कलर देखिए। तो अब इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच के जितना गरम मसाला। ये गरम मसाला बहुत ही मस्त लगता है। इसकी जो रेमेडी है, जो रेसिपी है, ऑलरेडी हमारे चैनल पर अपलोड है, तो आप देखना चाहते हैं तो चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और लास्ट में रिच फ्लेवर ऐड करने के लिए मैंने इसमें दो छोटे चम्मच देसी घी ऐड किया है। जी हाँ, देसी घी डालने से इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और उसके बाद ऐड करनी है खूब सारी कटी हुई धनिया की पत्ती। जी हाँ, इसे तो बिल्कुल स्किप नहीं करना है। और अगर धनिया की पत्ती नहीं खाते हैं तो कोई बात नहीं, तब तो आपको करना ही पड़ेगा। और इसको मिक्स कीजिए। अब आप सब्जी का कलर, इसका टेक्सचर देख सकते हैं ना, बहुत ही क्रीमी ये सब्जी बनकर तैयार हुई है। और इस तरीके से एक बार आप बनाइए ना तो आपका जो खुजलाहट वाला डर है वो तो बिल्कुल ही भाग जाने वाला है, क्योंकि सूरन खाने से मैं भी थोड़ा बचती हूँ, लेकिन इस तरीके से अगर आप बनाएंगे ना तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, इसकी गारंटी है। अगर होती है तो वापस से आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। तो इस दिवाली आप भी ये रेसिपी को बनाइए, अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ एंजॉय कीजिए। अच्छी लगी होगी तो शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और इसकी बहुत सारी रेसिपीज़ देखना है तो चैनल पर चेकआउट कर सकते हैं। हम मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में। Bye bye.